अस्सलाम students, welcome to my YouTube channel. आज का हमारा टॉपिक है atomic number. हम जानते हैं कि हमारे इर्द गिर्द जो भी चीज़ है उसको मैटर कहते हैं और मैटर atom से मिलकर बना है और atom में सब एटॉमिक पार्टिकल्स पाए जाते हैं, यानी कि इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन। तो आज हम इसके atomic number देखेंगे कि किसी भी atom का atomic number कैसे दिया जाता है। अब हम atomic number की डेफिनेशन देखते हैं। Atomic number of an element is equal to the number of protons. किसी भी एलिमेंट का atomic number क्या होगा, उसके नंबर ऑफ प्रोटॉन जितने हैं उतना उसका atomic number होगा। Present in the nucleus of its atom. Number of protons कहाँ पाए जाते हैं? atom के न्यूक्लियस में, यानी कि atom के न्यूक्लियस में जितने नंबर ऑफ प्रोटॉन्स होंगे उतना ही किसी atom का atomic number होगा। Representation, it is represented by Z, इसको जेड से शो करते हैं। नेक्स्ट हम एग्जाम्पल देख लेते हैं। हाइड्रोजन, हाइड्रोजन का atomic number वन है, मतलब इसके न्यूक्लियस के अंदर नंबर ऑफ प्रोटॉन वन है। हम कार्बन का atomic number देख लेते हैं। कार्बन में नंबर ऑफ प्रोटॉन सिक्स है, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन भी सिक्स है और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी। तो यहाँ पे मैंने शो किया है नंबर ऑफ प्रोटॉन और न्यूट्रॉन न्यूक्लियस में सिक्स हैं, जबकि सिक्स इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के इर्द गिर्द रिवॉल्व कर रहे हैं। नेक्स्ट में हम ऑक्सीजन की डायग्राम देख लेते हैं और उसका atomic number. ऑक्सीजन का atomic number एट है, इसमें भी नंबर ऑफ प्रोटॉन एट होने की वजह से इसका atomic number एट है और साथ में नंबर ऑफ न्यूट्रॉन भी इसमें एट है और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी। डायग्राम में भी नंबर ऑफ प्रोटॉन एट और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन एट बनाए गए हैं, जबकि इसके इर्द गिर्द एट इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहे हैं। Thank you so much for watching my video. अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर दें।